नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश मेहरा आप सभी का Rakesh Mehra's Gk Classes के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस चैनल पर मैं आपके साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने जा रहा हूं। उस टॉपिक का संबंध आपके आर्ट एंड कल्चर से है, कला और संस्कृति। आप जानते हो वर्तमान में इस पर काफ़ी क्वेश्चंस देखने को आ रहे हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपसे कुछ बातें करना चाहूँगा सोमनाथ मंदिर पर। हालांकि वेल नोन टॉपिक है, लेकिन अभी हाल फिलहाल ये अध्यक्ष को लेकर चर्चा में रहा है। आपने अखबारों में पढ़ा होगा कि सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष बने हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, इसको हम इस लेक्चर में जानने का प्रयास करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप मेरे इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं, ताकि वो भी इस मंदिर की भव्यता और इसके अंदर जो एग्जामिनर आपके क्वेश्चन बना सकता है उसको जान सके। क्योंकि दोस्तों रियल में हमें कोई भी टॉपिक होता है उसमें से ये जानना आवश्यक होता है कि किस तरीके से क्वेश्चन बनेंगे। नहीं तो पढ़ने की तो देखिए कोई सीमा होती नहीं है, आप कितना भी पढ़ लीजिए हमेशा वो कम ही लगेगा। और मुझे ऐसा लगता है कि यदि हम बहुत ज़्यादा खिचड़ी अपने दिमाग में भर लेते हैं तो शायद हो सकता है हम गलत दिशा में चल रहे हैं मेरे हिसाब से। तो ऐसा बिल्कुल भी आप ना करें, सही दिशा में चलें, सही गाइडलाइन में चलें। बेमतलब में जो भटकाव वाले तथ्य होते हैं या ऐसे तथ्य होते हैं जो एग्जामिनर की पहुंच से बहुत दूर होते हैं, उनको अपने दिमाग में भरने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। क्योंकि आप जान मान के चलिए आपका इतना इतना बड़ा सिलेबस होता है कि उसको यदि आप सारा करने बैठ गए, उसको बहुत ज़्यादा वाइड कर लिया तो दिशा गलत हो जाती है। तो थोड़ा ध्यान रखें, अपने पढ़ने के तरीके को बदलिए। आप लोगों में कोई कमी नहीं है, आप लोग इंटेलिजेंट हो, समझदार हो, युवा हो, तो आप चीज़ों को भली भांति समझ सकते हो। बस थोड़ी सी गाइडलाइन आपकी अच्छी होनी चाहिए। खैर जो भी है आप अपने हिसाब से कोई भी डिसीजन ले सकते हो। आपके सामने ये सोमनाथ मंदिर है, कैसे क्वेश्चन बनेंगे उसकी हम बात करते हैं। देखिए एक ट्रस्ट है सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट।
मंदिर ट्रस्ट। हम बात करने जा रहे हैं, इसके नए अध्यक्ष बने हैं। इसके जो नए अध्यक्ष बने हैं ये है नरेंद्र मोदी, इसके अध्यक्ष बने हैं। नरेंद्र मोदी के बारे में और इस मंदिर को यदि हम कोरिलेट करें तो हमें ये पता लगता है कि ये दूसरे प्रधानमंत्री हैं जो इस ट्रस्ट के अध्यक्ष बने हैं। एक लाइन लिख दीजिए, दूसरे प्रधानमंत्री जो इस ट्रस्ट के अध्यक्ष बने। अब हमारे सामने ये बात आ गई कि ये दूसरे प्रधानमंत्री है जो इस ट्रस्ट के अध्यक्ष बने हैं। तो पहले कौन से हैं? पहले जो है ये है मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई। अब देखिए मोरारजी देसाई के बारे में हम कितना भी विस्तार दे दें इसकी कोई लिमिट नहीं है। हमें बस थोड़ा सा इतना ध्यान रखना है कि इनके बारे में जो क्वेश्चन बनते हैं, जैसे एक बहुत ही सदाबहार क्वेश्चन बनता है, ये पहले भारतीय हैं या आप कह सकते हो कि पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्हें पाकिस्तान का सर्वोच्च सम्मान निशाने पाक मिला हुआ है। हालाँकि दिलीप कुमार जो है फिल्म अभिनेता, उनको भी मिला हुआ है। ये प्रधानमंत्री के रूप में मोरारजी देसाई को पाकिस्तान का सर्वोच्च सम्मान निशाने पाक मिला हुआ है। और ये जो मोरारजी देसाई है, इनका संबंध जो है जनता पार्टी से था। बयालीसवां संविधान संशोधन इन्हीं के काल में हुआ था, सॉरी चौवालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन तो इंदिरा गांधी के काल में हुआ था। चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था जो काफी महत्वपूर्ण है, अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उसको पढ़ते रहते हैं। तो ये कुछ बातें हैं, हम इसको कितना भी विस्तार दे सकते हैं, लेकिन ये सब हम बातें कॉन्स्टिट्यूशन में कर लेते हैं तो इसकी यहाँ करने की आवश्यकता नहीं है। खैर जो भी है कुछ विस्तार दिया हमने। अब देखिए यहाँ जो क्वेश्चन बनता है नेक्स्ट कैसे बनेगा, वो बनेगा इस सोमनाथ मन्दिर पे। सोमनाथ मन्दिर की डिटेल हमें पता होनी चाहिए। देखिए यदि मैं ये कहूं कि सोमनाथ मन्दिर पे कैसे क्वेश्चन बनेंगे, तो मैं आरएस 2009 का एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन लेना चाहूंगा। ये, ये ऑप्शनल सब्जेक्ट में आया था।
हिस्ट्री में आया था ये कि सोमनाथ मंदिर किसका मंदिर है। वेल नोन क्वेश्चन है, लेकिन आपको बताना बहुत आवश्यक है कि आर्ट एंड कल्चर में हमारे पढ़ने का दायरा क्या होना चाहिए। तो उसने कहा किसका मंदिर है, इसका मतलब कोई भी मंदिर यदि चर्चा में होता है तो हमें ये पता होना चाहिए ये किस देवता का मंदिर है। जैसे मैं आपसे कहूं कि केरल का सबरीमाला मंदिर किसका मंदिर है, तो आपके दिमाग में इस क्वेश्चन को कोरिलेट करना होगा आपको, क्योंकि आया हुआ है सोमनाथ मंदिर किसका मंदिर है, तो सबरीमाला मंदिर किसका मंदिर है, भगवान अयप्पा का मंदिर है ये। ठीक है, अब बात आती है ये कहां पर है। देखिए, यदि हम स्थान की बात करें तो हम सिर्फ इसी बात से कह सकते हैं कि ये गुजरात में है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ध्यान रखें। कई बार एग्जामिनर कंफ्यूज कर देता है। ये वेरावल पोर्ट पर है, वेरावल पोर्ट गुजरात का एक प्रसिद्ध बंदरगाह है, गिर जिले में है ये, और गुजरात यहां पर है ये। क्लियर? अब देखिए, बहुत पुराना मंदिर है, इसको कई बार तोड़ा भी गया और कई बार इसको बनाया गया, मतलब इसकी मरम्मत हमेशा होती रही। इसी दिशा में यदि मैं कहूं एक पौराणिक तथ्य के रूप में, तो इसका जो निर्माण है ऐसा कहा जाता है कि चंद्रदेव ने करवाया था, चंद्रदेव ने करवाया था। ये बात जो कही गई है ये ऋग्वेद में कही गई है, आप ध्यान रखना। आप जानते हो ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है, ऋग्वेद के अनुसार है ये। ऋग्वेद में ये बात कही गई है, सबसे पुराना वेद होता है ये ऋग्वेद, सबसे प्राचीन वेद। हम इसको भी हिस्ट्री में पढ़ते हैं, आप जानते हो। याद कीजिए, मंत्रों का उच्चारण करने वाला इस जो होता है उसको होता या होत्र कहते हैं, याद कीजिए, हम इसकी बात करते रहते हैं। ओम शब्द कहाँ आया गया है, तो ओम शब्द ऋग्वेद में है। गायत्री मंत्र कहाँ है, याद कीजिए, सब बातें इसके अंदर हम करते हैं। गायत्री मंत्र और बहुत सारी बातें हैं। कितने मंडल होते हैं, दस मंडल होते हैं। वर्ण व्यवस्था के बारे में इसके अंदर बताया गया है। दस राज युद्ध के बारे में इसमें बताया गया है। ये सब बातें हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं। हम कितनी भी इसको विस्तार दे सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा व्यर्थ हो जाता है, ठीक है ना। इस कारण से मैंने थोड़ा सा आपको ये बता दिया कि यहाँ जो ऋग्वेद है इसको थोड़ा सा आप तैयार करें। एक अच्छा मौका होता है जब हम इसे रिवाइज कर सकते हैं।
अब ये बात आती है, इसको वर्तमान स्वरूप किसने दिया? लेटेस्ट में जो है, आप ये जो देख रहे हो, हालांकि इसमें समय समय पर मैंने पहले ही कहा बनाए जाते रहे हैं, इसको जो वर्तमान स्वरूप दिया है ये दिया गया सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इसको वर्तमान स्वरूप दिया। लेकिन हुआ क्या था, इसके निर्माण से पहले ही इनकी मृत्यु हो गई थी, तो इनकी मृत्यु के बाद जो इसको संभाला वो थे के एम मुंशी। तो ये बातें थोड़ी ध्यान रखें आप। वर्तमान स्वरूप सरदार पटेल जी ने दिया था, लेकिन उसकी मृत्यु के बाद इसको के एम मुंशी ने डायरेक्ट किया, इसको संभाला। आज जो भी हम बात करना चाह रहे हैं, यहां पर एक पुस्तक है pilgrimage to freedom, pilgrimage to freedom, K M Munshi की एक पुस्तक है। यहां पर एक लाइन लिख दीजिए, संबंधित पुस्तक। नाम है पिलग्रिमेज टू फ्रीडम। ये पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें ये, क्योंकि इस पुस्तक में ये बताया गया है कि जवाहरलाल नेहरू जो है सोमनाथ मंदिर निर्माण के जो पुनर्निर्माण था उसके पक्ष में नहीं थे। हालांकि देखो उस टाइम की स्थितियां ये थी कि धर्मनिरपेक्षता को देख ज़्यादा देखा जा रहा था और भारत वास्तव में एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो उसी दिशा में ये उठाया गया एक कदम था। खैर उसकी स्थितियां तब की होती है। तो पिलग्रिमेज टू फ्रीडम पुस्तक किसने लिखी थी? के एम मुंशी ने। इसमें सोमनाथ मंदिर के जो पुनर्निर्माण है इसके बारे में बताया गया है। इस कारण से मैं इसको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में डालता हूं। मंदिर बनने लगा, इसके बाद में ये जो राष्ट्र को समर्पित हुआ था ये हुआ था 1955 में। यहां जो ये राष्ट्र को समर्पित हुआ 1955 में, 1955 ध्यान रखना। और ये था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। यहां आपको एक बात और बता दूं, बीच बीच में से इसके कई और निर्माण कार्य होते रहे हैं।
तो इसका ये भी कहा जाता है कि इसको एक नए रूप में उन्नीस में 1995 में राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा के द्वारा भी समर्पित किया गया था। तो कंफ्यूज ना हो जाए। सबसे पहले तो 1955 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा इसे राष्ट्र को समर्पित किया था। उसके बाद इसका जो रूप बदलता गया, जैसे 1970 में यहाँ पर एक दरवाजे का निर्माण करवाया गया था, तब फिर उसके उसका एक नए रूप में उद्घाटन किया गया, वो 1995 में डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा के द्वारा किया गया था। आप चाहो तो इस लाइन को लिख सकते हो कि एक इस, इसका एक नया रूप 1995 में डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा के द्वारा राष्ट्र को समर्पित किया गया। तो इसमें कोई कंफ्यूजिंग वाली ऐसी बात है नहीं। आइए अब इसके बाद में मैं मंदिर की कुछ और बातें करूंगा, आप एक बार इसे राइट डाउन कर दीजिए। अब कुछ विशेष बातें मैं इसके मंदिर के बारे में बताना चाहूंगा जो आपके एग्जाम को टच करती है। जैसे 1025 ईस्वी, ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। महमूद गजनी ने इसे लूटा था, ये काफी इंपॉर्टेंट है। हिस्ट्री में हम इसको पढ़ते भी हैं, महमूद गजनी ने इसे लूटा। तो एक तो सन इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री में हम डिटेल के साथ पढ़ते हैं। जैसे महमूद गजनवी ने जब इस मंदिर को लूटा था उस समय गुजरात का शासक कौन था, ये क्वेश्चन आपके आया हुआ है। उस समय गुजरात का शासक कौन था, तो ध्यान रखना उस समय गुजरात के शासक थे भीमदेव फर्स्ट, ये गुजरात के शासक थे उस टाइम। दूसरी जो बात है, यहां पर क्या है, इस मंदिर के पास में तीन नदियों का संगम होता है, तीन नदियों का संगम होता है इस मंदिर में। इन तीन नदियों के नाम आपको पता होना चाहिए। एक है हिरण, ये नदी है, ध्यान रखना। एक कपिला नदी है और एक है सरस्वती। तो आपसे पूछा जाता है कि यहां पर कितनी नदियों का संगम होता है, तो तीन नदियों का संगम होता है, हिरण है, कपिला है और सरस्वती है।
अब देखिए, यहाँ पर यदि हम मंदिर की शैली ना देखें तो मुझे लगता है ये टॉपिक करना ही व्यर्थ होगा, क्योंकि आर्ट एंड कल्चर में सबसे महत्वपूर्ण बात यही देखने को मिलती है कि यह मंदिर जो है किस शैली का बना है। आर्ट एंड कल्चर में जो क्वेश्चन बनेगा शैलियों पे बनता है। तो शैली का नाम है चालुक्य वास्तुकला शैली। चालुक्य वास्तुकला शैली है। ये जो चालुक्य वास्तुकला शैली है ये वास्तव में क्या है, जो नागर शैली है उसी का एक रूप है। नागर शैली का एक रूप है। और ये जो नागर शैली है ये उत्तर भारत की मंदिर निर्माण शैली है। उत्तर भारत की ये मंदिर निर्माण शैली है, ये ध्यान रखें आप सारे, ठीक है। इस टाइप से जो हम बनाते हैं, ये ये गुंबद टाइप में जो बनता है ये उत्तर भारत में देखने को मिलता है। दक्षिणी भारत में यदि आप देखोगे तो इस टाइप के मंदिर बनते हैं उधर, ये होता ऊपर इस तरीके से होता है मंदिर में। दक्षिणी भारत में ये होता है। क्लियर? तो 1025 ईस्वी महमूद गजनी ने इसे लूटा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है ये। और तीन नदियों का संगम है। शैली चालुक्य वास्तु वास्तुकला शैली, इसको मैं ज़्यादा महत्वपूर्ण मानता हूँ। तो एक बार आप इसे राइट डाउन करें। तो दोस्तों, आज हमने सोमनाथ मन्दिर को आपके एग्जाम की दृष्टि से जानने का प्रयास किया। यह आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप इसे राइट डाउन करें और समय-समय पर इसको रिवाइज करते रहें। तो दोस्तों, आपसे इजाज़त चाहूँगा। आप सभी को मेरा नमस्कार।